हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा 10 विज्ञान विषय के क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशन की सीरीज में आज हम अध्याय 9 प्रकाश के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। बोर्ड के द्वारा जारी नवीनतम क्वेश्चन बैंक के अनुसार हमने चैप्टर 1 से लेकर 8 तक सभी के Importantquestions को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक कहाँ पर होता है? प्रकाश का वेग सबसे ज्यादा किसमें होता है? तो प्रकाश का वेग सबसे ज्यादा होता है निर्वात में। कहाँ पर होता है? निर्वात में प्रकाश का वेग सबसे ज्यादा होता है। दूसरा प्रश्न है, प्रकाश के अपवर्तन की घटना में किस भौतिक राशि में परिवर्तन नहीं होता है? यानी जब प्रकाश का अपवर्तन होता है तो ऐसी कौन सी भौतिक राशि है जिसमें परिवर्तन नहीं होता? तो प्रकाश किरण की या प्रकाश तरंग की जो आवृत्ति होती है उस आवृत्ति में कुछ भी परिवर्तन नहीं होता है। तीसरा प्रश्न है, सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने में उपयोग होता है। सौर भट्टियों के अंदर सूर्य के प्रकाश को किसी एक बिंदु पर केंद्रित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो वहां पर उपयोग किया जाता है अवतल दर्पण का। किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। चौथा प्रश्न है, प्रकाश वायु से 1.50 अपवर्तनांक की कांच की प्लेट में क्या करती है? प्रवेश करती है। कांच में प्रकाश की चाल कितनी है? निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड है, जो कि सबसे ज्यादा होती है। तो देखो अपवर्तनांक का सूत्र क्या होता है? M equal to C upon V. तो m कितना दिया हुआ है? 1.50, C का मान कितना है? तीन गुणा दस की घात आठ, और हमें क्या निकालना है? वी एच, यानी कि आपकी, उम, कांच में प्रकाश की चाल, ठीक है, वी जी निकालना है, कांच में प्रकाश की चाल। तो वी जी बराबर यहाँ पर आ जाएगा तीन गुणा दस की घात आठ बटे में 1.5। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा आपका दो गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, क्योंकि 1.5 से 3 कितनी बार कटेगा? दो बार कट जाएगा। तो वीजी बराबर आ जाएगा दो गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। आपको सूत्र याद रखना है, अपवर्तनांक बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटे में किसी माध्यम में प्रकाश की चाल, तो m बराबर c अपॉन we होता है। प्रश्न संख्या 5 है आपके सामने कि लेंस की समता और फोकस दूरी में संबंध क्या है? लेंस की समता और फोकस दूरी में संबंध क्या है? तो लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को क्या कहा जाता है? लेंस की समता कहा जाता है। P बराबर वन अपॉन एफ, और लेंस की समता का मात्रक क्या होता है? डायोप्टर होता है।
प्रश्न संख्या छह, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की होती है। गोलीय दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या है, जो आर है, वो फोकस दूरी की क्या होती है? वो फोकस दूरी की दुगुनी होती है, डबल होती है। यानी कि सूत्र होता है आर बराबर टू एफ, या हम लिखते हैं एफ बराबर आर बाय टू, यानी फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, मतलब वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की दुगुनी होती है। सातवां है, किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक निर्भर करता है। किसी भी माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो किन चीजों पर निर्भर करता है? माध्यम की प्रकृति पर, बिल्कुल सही बात है। माध्यम के प्रकाशिक घनत्व पर, यह भी सही है। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर, यह भी सही है, यानी उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है। प्रश्न संख्या आठ है आपका कि परावर्तन में आपतन कोण और परावर्तन कोण के बीच में संबंध क्या होता है? तो आप सबको पता है कि परावर्तन के अंदर आपतन कोण आई और परावर्तन कोण आर का मान आपस में समान होता है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही उत्तर है। नौवां प्रश्न है कि एक प्रकाश किरण दर्पण पर 30 डिग्री के कोण पर आपतित होती है तो परावर्तन कोण का मान कितना होगा? अभी हमने देखा कि जितना आपतन कोण होगा उतना का उतना परावर्तन कोण होगा, अतः दोनों आपस में क्या होंगे? समान होंगे। तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही उत्तर है। प्रश्न संख्या दस है, निम्न में से सर्वाधिक प्रकाशिक सघन माध्यम कौन सा है? तो सबसे अधिक जो प्रकाशित सघन माध्यम है वो सघन माध्यम है हीरा, जिसमें प्रकाश की चाल सबसे कम होती है। ग्यारहवां है, शब्दकोश के छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप किस प्रकार के लेंस को उपयोग में पसंद करेंगे? शब्दकोश यानी डिक्शनरी है, उसके अंदर छोटे-छोटे अक्षर लिखे हुए हैं, तो उनको पढ़ने के लिए आप कौन से लेंस को प्राथमिकता से यूज में लेंगे? तो हम लेंगे वहां पर पांच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस। कौन सा लेंस लेंगे? पांच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस हम काम में लेंगे। आगे बात करें आपके रिक्त स्थान वाले प्रश्न। बारहवां प्रश्न है आपके सामने, किसी पारदर्शी माध्यम में प्रकाश की निर्वात में चाल और प्रकाश की माध्यम में चाल के अनुपात को क्या कहते हैं? अभी हमने देखा था m बराबर c अपॉन we, उसे हम क्या कहते हैं? अपवर्तनांक कहते हैं। क्या कहते हैं? अपवर्तनांक कहते हैं। जहां c है निर्वात में प्रकाश की चाल और v है किसी माध्यम में प्रकाश की चाल। तेरहवां है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? हमने अभी सुना था डायोप्टर। क्या होता है? डायोप्टर। चौदहवां है, लेंस के खाली जगह से गुजरने वाली प्रकाश किरण बिना किसी विचलन के ही निर्गत हो जाती है। तो लेंस का जो प्रकाशिक केंद्र होता है ओ, उससे होकर अगर कोई प्रकाश की किरण गुजरती है तो उनमें बिना कोई विचलन हुए वह सीधे ही क्या हो जाती है? निकल जाती है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, किसी विरल से सघन माध्यम में प्रवेश करने पर प्रकाश की किरण की चाल, देखो विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश कर रही है तो प्रकाश की चाल क्या हो जाएगी? घट जाएगी और वह अभिलंब की तरफ क्या हो जाएगी? अभिलंब की ओर झुक जाएगी।
और वह अभिलंब की ओर क्या हो जाएगी? झुक जाएगी। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या सोलह, दर्पण सूत्र लिखिए। क्या लिखना है हमें? दर्पण सूत्र लिखना है। तो दर्पण सूत्र क्या होता है? वो होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. ठीक है, जहां आपका एफ क्या है, जहां एफ आपकी फोकस दूरी है, एफ क्या है, एफ आपकी फोकस दूरी है, यू क्या है, यू आपकी दर्पण से वस्तु की दूरी है, यू क्या है, दर्पण से वस्तु की दूरी, और v क्या है, तो v है आपकी दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, दर्पण से छवि की दूरी या दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। तो ये हो गया आपका दर्पण का सूत्र, वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. ठीक है, ये क्या है आपका यू है। आगे बात करें प्रश्न संख्या सत्रह, लेंस सूत्र लिखिए। हमें क्या लिखना है, लेंस का सूत्र लिखना है। तो बिल्कुल दर्पण सूत्र जैसा ही है, बस वहां प्लस था, यहाँ पर माइनस आ जाएगा। तो यहाँ पर हम सूत्र क्या लिखेंगे, लेंस का वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन आपका v minus one upon U, ये हो जाएगा आपका लेंस का सूत्र। आगे बात करें प्रश्न संख्या अठारह, स्नेल का नियम क्या है? तो आप सबको पता होगा sine I upon sine R equal to constant. तो देखो कैसे लिखेंगे हम, आपका कौन सा नियम है, स्नेल का नियम। तो स्नेल का नियम देखो यहाँ पर उत्तर लिखा हुआ है। प्रश्न संख्या अठारह है स्नेल का नियम। तो स्नेल का नियम क्या कहता है कि जब कोई प्रकाश की किरण किन्हीं दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर तिरछी आपतित होती है तो आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या साइन आर, साइन आई और साइन आर का अनुपात सदैव क्या होता है, नियतांक होता है। जब प्रकाश की किरण किन्हीं दो माध्यमों की सीमा पृष्ठ पर तिरछी आपतित होती है तो आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या, इन दोनों का अनुपात क्या होता है, नियत होता है, जिसे हम पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक भी कहते हैं और इसे ही कहते हैं हम स्नेल का नियम। Sine I upon sine R बराबर क्या होता है, कांस्टेंट होता है, नियतांक होता है। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या उन्नीस, अपवर्तन से आप क्या समझते हैं और कांच की प्लेट से अपवर्तन को दर्शाते हुए क्या बनाना है, चित्र बनाना है। तो देखो अपवर्तन की परिभाषा क्या है कि माध्यम बदलने पर, यानी जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। इस घटना को कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। इस घटना को कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। आपके सामने एक चित्र दिया हुआ है जिसमें कांच के स्लैब से अपवर्तन की घटना को दर्शाया हुआ है। देखो ये आयताकार कांच का स्लैब है जिसका नाम है ए बी सी डी।
ठीक है, यहाँ पर कोई आपतित किरण P है, ठीक है, पी क्यू, ये क्या है आपकी आपतित किरण है जो आपके किसी प्रकाश स्रोत से क्या हो रही है, आ रही है। ठीक है, ये आपतित किरण जब इस पृष्ठ पर टकराती है तो इसका क्या होता है, अपवर्तन, क्योंकि कांच के बाहर का जो माध्यम है वो कैसा है, हवा है, यानी कि विरल माध्यम है। कैसा माध्यम है, विरल, और कांच कैसा माध्यम है, सघन। तो जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो जो प्रकाश की चाल है, प्रकाश की चाल है वो क्या हो जाती है, घट जाती है, कम हो जाती है। और जिस वजह से प्रकाश की जो किरण है वो क्या होती है, वो अभिलंब की तरफ झुक जाती है। किसकी तरफ झुक जाती है, अभिलंब की तरफ झुक जाती है, अभिलंब की तरफ झुक जाती है। जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश की चाल कम होने की वजह से वो अभिलंब की तरफ झुक जाती है। तो ये आपकी अपवर्तित किरण है। लेकिन जब आयताकार स्लैब से बाहर निकलते समय जब वापस इसका क्या होता है, अपवर्तन होता है, तो वहां पर प्रकाश की किरण कौन से माध्यम में, सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है, यानी कांच से हवा में प्रवेश कर रही है। तो ऐसी स्थिति में प्रकाश की चाल क्या हो जाती है, प्रकाश की चाल बढ़ जाती है। क्या होती है, प्रकाश की चाल बढ़ जाती है, जिससे जो प्रकाश की किरण है वो अभिलंब से क्या होती है, दूर हटती है। तो वही इस चित्र के अंदर बताया हुआ है कि देखो पहली स्थिति में ये अभिलंब की तरफ झुक रही है और दूसरी स्थिति में ये अभिलंब से क्या हो रही है, अभिलंब से दूर हट रही है। तो ये आपके एक आयताकार स्लैब से क्या दिया हुआ है, प्रकाश के अपवर्तन घटना का एक नामांकित चित्र दिया हुआ है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 20 की। देखो प्रश्न संख्या 20 को हम इधर ही सॉल्व कर लेते हैं। क्या दिया हुआ है कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है तो लेंस की क्षमता कितनी होगी। एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी कितनी है आपकी, 20 सेंटीमीटर है। तो हमें क्या निकालनी है, लेंस की क्षमता। तो लेंस की क्षमता देखो सूत्र क्या होता है, P बराबर वन अपॉन एफ, लेकिन यहाँ पर F किसमें होता है, मीटर में। किसमें होता है, मीटर में। तो जब हम 20 सेंटीमीटर को किसमें बदलेंगे, मीटर में, है ना। 20 सेंटीमीटर को जब हम किसमें बदलेंगे, मीटर के अंदर बदलेंगे। तो देखो 20 सेंटीमीटर इसको हमें मीटर में बदलना है तो किसका भाग देंगे, 100 का। तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन फाइव मीटर। कितना आ जाएगा, एक बटा पांच मीटर आ जाएगा। अब यहाँ पर हम मान रख देंगे तो P बराबर one upon one upon five, तो फाइव ऊपर चला जाएगा तो P बराबर कितना आ जाएगा, पांच डायप्टर। कितना आ जाएगा, P बराबर आ जाएगा पांच डायप्टर। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या 21 की। यदि किसी लेंस की क्षमता माइनस दो डायप्टर है तो लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करो और लेंस का प्रकार कौन सा होगा।
है ना। हमें लेंस का प्रकार निकालना है और उसकी फोकस दूरी निकालनी है। तो देखो यहाँ से हमने लेंस का सूत्र लिख रखा है। यहाँ पर क्या निकालना है, अब की बार एफ निकालना है। तो एफ बराबर क्या होगा, वन अपॉन पी, तो एक बटे में माइनस दो यानी माइनस जीरो पॉइंट पाँच मीटर। फोकस दूरी कितनी आएगी, माइनस जीरो पॉइंट पाँच मीटर। और जो फोकस दूरी है वो माइनस में आ रही है, इसका मतलब ये जो लेंस है वो कौन सा लेंस होगा, ये जो आपका लेंस होगा प्रश्न संख्या 21 में वो होगा आपका अवतल लेंस, क्योंकि अवतल लेंस की फोकस दूरी कैसी होती है, ऋणात्मक होती है। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या 22 की। किसी गोलीय दर्पण और किसी पतले लेंस दोनों की फोकस दूरी माइनस में 15 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो दर्पण और लेंस संभवतः कौन से हैं, कोई दर्पण है और कोई लेंस है, दोनों की फोकस दूरी माइनस में 15 सेंटीमीटर दी हुई है, तो हमें बताना है कि ये कौन से दर्पण है और कौन से लेंस है। तो ये दोनों ही कैसे होंगे, दोनों ही आपके अवतल लेंस और अवतल दर्पण होंगे। तो हम कहेंगे ये दर्पण भी कौन सा होगा, अवतल दर्पण होगा, और लेंस भी कौन सा होगा, अवतल लेंस होगा, क्योंकि अवतल दर्पण और अवतल लेंस दोनों की आपकी जो फोकस दूरी है वो किसमें होती है, माइनस में होती है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 23 की, किसी लेंस की क्षमता को परिभाषित कीजिए। आप सबको पता है कि किसी लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को, लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम को क्या कहा जाता है, लेंस की क्षमता कहा जाता है। P बराबर वन अपॉन एफ, और इसका मात्रक क्या होता है, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। और लेंस की क्षमता के सूत्र में जो फोकस दूरी ली जाती है वो हमेशा किसमें ली जाती है, मीटर में। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, प्रश्न संख्या 24 है, सेविंग दर्पण में प्रयुक्त दर्पण किस प्रकार का है और इसमें कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो सेविंग दर्पण के अंदर जो दर्पण काम में लिया जाता है वो दर्पण कौन सा होता है, वो दर्पण होता है अवतल दर्पण। कौन सा दर्पण होता है, अवतल दर्पण होता है। और अवतल दर्पण के द्वारा बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है वो आभासी होता है, बड़ा होता है और सीधा होता है। कैसा होता है, आभासी होता है, ठीक है, काफी बड़ा होता है एवं कैसा होता है, सीधा। ये आपको ध्यान रखना है कि सेविंग दर्पण के रूप में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है और अवतल दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब आभासी, काफी बड़ा और कैसा होता है, सीधा होता है। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या 25 की। क्या दिया हुआ है, वाहनों में पक्षदर्शीय दर्पण के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है। वाहनों में पक्षदर्शीय दर्पण के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है वो हमें बताना है। तो देखिए इसका उत्तर हम जान लेते हैं। वैसे आप सबको पता होगा कि जो आपका उत्तल लेंस होता है उसका जो दृष्टि क्षेत्र होता है वो क्या होता है, वो काफी बड़ा होता है। इस वजह से पीछे से आ रहे जो वाहन हैं वो उसको छोटे से कांच के अंदर दिख जाते हैं। वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि उत्तल दर्पणों का उपयोग सामान्यतः वाहनों के पक्षदर्शी दर्पणों के रूप में किया जाता है।
कारण क्या है? क्योंकि इस छोटे से दर्पण के अंदर जो ड्राइवर है वो अपने पीछे के वाहनों को आसानी से देख सकते हैं, जिससे वे सुरक्षित रूप से वाहन को चला सके। उत्तल दर्पण को यहाँ पर प्राथमिकता इसलिए देते हैं क्योंकि ये सदैव और सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं और कैसा बनाते हैं? काफी छोटा प्रतिबिंब बनाते हैं। और उत्तल दर्पण का जो दृष्टि क्षेत्र है वो बहुत बड़ा होता है, क्योंकि ये बाहर की तरफ क्या होते हैं? वक्रित होते हैं। इस वजह से ड्राइवर को पीछे एक बहुत बड़े क्षेत्र का जो प्रतिबिंब है वो छोटे से उत्तल दर्पण के अंदर दिखाई दे जाता है। समतल दर्पण की तुलना में उत्तल दर्पण ड्राइवर को अपने पीछे के बहुत बड़े क्षेत्र को देखने में क्या करते हैं? समर्थ बनाते हैं। बहुत बड़े क्षेत्र को देखने में क्या करते हैं? समर्थ बनाते हैं। इस वजह से क्षेत्र को देखने में समर्थ बनाते हैं। इस वजह से जो उत्तल दर्पण है वो समतल दर्पण की तुलना में बेहतर है। इसी वजह से ड्राइवर के द्वारा वाहनों में पीछे वाले दृश्य को देखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? आपके उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या 26 की। प्रश्न संख्या 26 आपके सामने दिया हुआ है कि कांच के बर्तन में रखे नींबू को, कांच के बर्तन में रखे नींबू को पार्श्व यानी साइड से देखने पर बड़े क्यों प्रतीत होते हैं? तो कांच के गिलास में पानी में रखा हुआ एक नींबू जब उसे पार्श्व रूप से देखा जाता है, कांच के गिलास में पानी में रखा एक नींबू को जब पार्श्व यानी साइड से देखा जाता है तो यह उसके वास्तविक आकार से क्या प्रतीत होता है? वास्तविक आकार से काफी बड़ा प्रतीत होता है। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा प्रकाश के अपवर्तन की घटना के कारण होता है। किसकी वजह से होता है? प्रकाश के अपवर्तन की घटना की वजह से ऐसा होता है। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या 27, 26 हो गया, प्रश्न संख्या 27, समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न प्रतिबिंब है उसका आवर्धन कितना है? प्लस वन। समझाइए इसका मतलब क्या है? इसका मतलब देखो क्या है कि समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न जो प्रतिबिंब है उसका आवर्धन यदि प्लस वन है, इसका मतलब प्रतिबिंब का जो आकार है, प्रतिबिंब का आकार, आकार कैसा है? प्रतिबिंब का आकार वस्तु के बराबर है, वस्तु के बराबर है। पहला तो हमें यह पता चल रहा है। और जो धनात्मक चिन्ह है, जो प्लस चिन्ह है, वो ये बताता है कि प्रतिबिंब क्या है? प्रतिबिंब आपका सीधा है और कैसा है? आभासी है। तो समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न कोई प्रतिबिंब है जिसका आवर्धन यदि प्लस वन है, इसका मतलब है कि उस प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर है। और ये प्लस चिन्ह ये बताता है कि आपका जो प्रतिबिंब है, आपका जो प्रतिबिंब है वो कैसा है? आपका प्रतिबिंब सीधा है और कैसा है? आभासी है। कैसा है? सीधा और आभासी है। ये यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये प्लस वन हमें ये दर्शा रहा है कि बनने वाला प्रतिबिंब वस्तु के आकार का है, यानी वस्तु के बराबर आकार का है, और ये प्लस चिन्ह, धनात्मक चिन्ह ये बता रहा है कि प्रतिबिंब सीधा और कैसा है? आभासी है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 28 की।
दिया हुआ है कोई अवतल दर्पण अपने सामने 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखे बिंब का तीन गुना आवर्धित वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर बनेगा? हमें दूरी का मतलब है v का मान निकालना है कि प्रतिबिंब है वो दर्पण से कितनी दूरी पर बनेगा, हमें v का मान निकालना है। तो देखिए इसको हम अलग पेज पे सॉल्व करते हैं। आपका प्रश्न संख्या था 28, कितना था? प्रश्न संख्या था 28। हमें क्या दिया हुआ था कि हमारे सामने क्या था, एक अवतल दर्पण था। क्या था? अवतल दर्पण। अवतल दर्पण दिया हुआ था जिसका आवर्धन, आवर्धन यानी m का मान, प्रतिबिंब कितना गुना बन रहा था? तीन गुना। तो आवर्धन m का मान यहाँ पर किसमें होगा? माइनस तीन। क्या होगा? माइनस तीन। फिर हमें वस्तु की दूरी दी हुई थी कि वो आपके दर्पण से कितनी दूरी पर है, आपकी बिंब, बिंब की जो दूरी है, ठीक है, बिंब की दूरी कितनी थी? दस सेंटीमीटर। यहाँ पर लिख देंगे बिंब की दूरी, बिंब की दूरी यानी u का मान, u का मान कितना होगा? माइनस दस सेंटीमीटर, क्योंकि अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी हो, सॉरी, जो अवतल दर्पण की फोकस दूरी और जो वस्तु की दूरी होती है वो किसमें ली जाती है? माइनस में, ऋणात्मक में। हमें क्या निकालना था? प्रतिबिंब की दूरी यानी v का मान निकालना है। इसकी दूरी निकालनी है, प्रतिबिंब की दूरी, जिसे हम क्या कहेंगे? प्रतिबिंब की दूरी v कहेंगे। तो हमें पता है दर्पण सूत्र, दर्पण सूत्र आप सबको पता है। तो दर्पण सूत्र, आप दर्पण सूत्र भी लगा सकते हैं या सिंपल सी बात है यहाँ पर आवर्धन दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, आवर्धन का सूत्र लगा देंगे। तो m बराबर क्या होता है, m बराबर होता है माइनस का v अपॉन u। क्या होता है? Minus v upon u। m का मान कितना है? माइनस तीन है, माइनस we का मान हमें ज्ञात करना है और u का मान कितना है? माइनस दस है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो माइनस we बराबर कितना होगा, तीन का गुणा माइनस दस से हो जाएगा तो ये हो जाएगा तीस, तो v का मान कितना आ जाएगा? माइनस तीस सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा? माइनस तीस सेंटीमीटर। मतलब क्या है कि प्रतिबिंब है वो दर्पण के आगे तीस सेंटीमीटर की दूरी पर होगा। तो हम लिखेंगे कि अतः, अतः प्रतिबिंब, प्रतिबिंब दर्पण के सामने, दर्पण के सामने तीस सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। ठीक है, प्रतिबिंब दर्पण के सामने तीस सेंटीमीटर की दूरी पर क्या होगा? बनेगा, क्योंकि v का मान किसमें आया है? माइनस में आया है। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या उनतीस। देखो प्रश्न संख्या उनतीस क्या दिया हुआ है कि कोई दो सेंटीमीटर लंबा बिंब है, वो 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखा हुआ है। ठीक है, बिंब की लेंस से दूरी कितनी है? 15 सेंटीमीटर। प्रतिबिंब की प्रकृति, स्थिति और आकार ज्ञात कीजिए और इसका आवर्धन भी ज्ञात कीजिए। तो देखें हम कैसे ज्ञात करेंगे। यहाँ पर हम पहले लिख लेते हैं कि क्या क्या चीजें हमें दी हुई है। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या 29 की बात हो रही है। पहली बात तो हमारे सामने लेंस कौन सा है? उत्तल लेंस है। कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस। ठीक है, अब दिया क्या दिया हुआ है? पहला दिया हुआ था बिंब की ऊंचाई, बिंब की ऊंचाई, बिंब की ऊंचाई का मतलब है एच, एच कितना दिया हुआ है? प्लस दो सेंटीमीटर। ठीक है, दूसरा हमारे पास क्या दे रखा था? फोकस दूरी, और उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा कैसी होती है? धनात्मक होती है। फोकस दूरी, फोकस दूरी यानी एफ का मान कितना दे रखा था? प्लस दस सेंटीमीटर। फिर हमें क्या दे रखा था? बिंब की दूरी, बिंब की दूरी यानी यू का मान वो कितना होगा? माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है, हमें क्या निकालनी थी? प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब दूरी यानी वी का मान हमें क्या करना है? ज्ञात करना है। और हमें क्या निकालनी है? प्रतिबिंब की ऊंचाई यानी प्रतिबिंब का आकार, प्रतिबिंब की ऊंचाई, ये दो चीजें हमें निकालनी है। और हमें और क्या निकालना था? और हमें निकालना था आपके आवर्धन, है ना। तो पहले हम लेंस के सूत्र की मदद से ये प्रतिबिंब की दूरी और ऊंचाई निकालते हैं। तो यहाँ पर लेंस सूत्र लिख लेते हैं। तो हम लिखेंगे लेंस सूत्र के अनुसार, लेंस सूत्र के अनुसार क्या सूत्र है? One upon V minus one upon U बराबर वन अपॉन एफ, ये सूत्र है। हमें क्या निकालना है? वन अपॉन वी निकालना है। तो one upon F plus one upon U, one upon U का उधर पक्षांतरण हो जाएगा, है ना। अब देखो यहाँ पर हम वन अपॉन वी का मान निकालेंगे तो वन अपॉन वी बराबर एफ का मान कितना है? माइनस पंद्रह, सॉरी इसका यू का मान कितना था? माइनस पंद्रह, और एफ का मान कितना था? एक बट्टा दस। यहाँ पर एफ का मान कितना था? दस था। अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हम इसे क्या करेंगे? सॉल्व करेंगे। तो पंद्रह और दस, पंद्रह और दस का एलसीएम कितना आ जाएगा? पंद्रह और दस का एलसीएम आ जाएगा तीस। पंद्रह का भाग तीस में दो बार, दो का एक से गुणा तो माइनस दो, दस का भाग तीन बार, तीन का एक से गुणा तो तीन, यानी वन अपॉन वी बराबर कितना आ गया? एक बट्टा तीस। तो वी का मान कितना आ गया? यहाँ पर वी का मान आ गया प्लस का तीस सेंटीमीटर। कितना आ गया? वी का मान आ गया प्लस का तीस सेंटीमीटर। ठीक है, अब यहाँ पर मैं एक लाइन खींच देता हूँ। वी का मान प्लस तीस सेंटीमीटर आ गया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो प्रतिबिंब है वो आपके प्रकाशिक केंद्र के दाईं ओर बन रहा है, और प्रतिबिंब कैसा होगा? वास्तविक और उल्टा होगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि अतः प्रतिबिंब प्रतिबिंब दर्पण के पीछे 30 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा, सॉरी लेंस के पीछे वाले भाग में, प्रतिबिंब लेंस के लेंस के पीछे 30 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। ठीक है, जो कैसा होगा, जो वास्तविक और उल्टा होगा, जो वास्तविक एवं कैसा होगा, जो वास्तविक एवं उल्टा होगा। ठीक है, अब मैं क्या निकालना था, अब मैं निकालना था आवर्धन। क्या निकालना था, आवर्धन। यहाँ पर हम निकाल देते हैं आवर्धन। आवर्धन का सूत्र पता है हमको, m बराबर आवर्धन m बराबर होता है आपका h डैश अपॉन h, या हम कह सकते हैं आपका v अपॉन u, है ना। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, h डैश निकालना है। तो हम क्या कहेंगे, h गुणा v अपॉन u। तो h का मान कितना था, h का मान था आपका दो सेंटीमीटर, v का मान कितना आ गया तीस सेंटीमीटर, u का मान कितना था माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का फोर सेंटीमीटर। H डैश का मान कितना आ गया, h डैश मान डैश का मान आ गया माइनस का फोर सेंटीमीटर, है ना। अब मैं क्या निकालना है, आवर्धन। तो m बराबर क्या होगा, m बराबर हो जाएगा आपका v अपॉन u। v का मान कितना था तीस है, u का मान कितना था माइनस पंद्रह है, यानी कितना आ जाएगा माइनस दो। M का मान कितना आ गया माइनस का दो। इसका मतलब क्या है कि जो आपका प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब कैसा है, प्रतिबिंब आपका दुगुना आवर्धित होगा। प्रतिबिंब m का मतलब माइनस दो मतलब क्या है, m का मतलब माइनस दो ये बता रहा है कि जो प्रतिबिंब है वो कैसा होगा, वो आपका दुगुना आवर्धित होगा। और प्रतिबिंब की ऊंचाई कितनी होगी, फोर सेंटीमीटर होगी। कितनी होगी, प्रतिबिंब की ऊंचाई फोर सेंटीमीटर होगी। यहाँ पर लिख देंगे अतः h डैश बराबर, h डैश बराबर कितना आया था, माइनस का फोर सेंटीमीटर। तो h डैश बराबर फोर सेंटीमीटर यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई कितनी होगी, चार सेंटीमीटर होगी। ठीक है, तथा m बराबर माइनस दो यानी प्रतिबिंब, यानी प्रतिबिंब क्या होगा? प्रतिबिंब आपका दो गुना आवर्धित होगा। क्या होगा? दो गुना आवर्धित यानी बड़ा बनेगा। प्रतिबिंब दो गुना आवर्धित होगा। ठीक है, ये था आपका प्रश्न संख्या उनतीस। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीस की तरफ। प्रश्न संख्या तीस, यहाँ पर हमें क्या करना है? प्रश्न संख्या तीस के अंदर देखो क्या दे रखा है कि एक अवतल दर्पण के लिए बिंब की निम्न स्थितियों में प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति, आकार बनाते हुए किरण आरेख चित्र बनाना है। कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण। पहली स्थिति आपके सामने दी हुई है, अवतल दर्पण में पहली स्थिति दी हुई है कि जब बिंब वक्रता केंद्र सी पर हो। कहां पर हो? जब बिंब वक्रता केंद्र सी पर हो, तो ऐसी स्थिति में जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब कहां बनेगा? यहां पर देखो वास्तविक वस्तु कहां पर है? वक्रता केंद्र सी पर। ये क्या है? आपकी वस्तु है, और ये क्या है? आपका प्रतिबिंब है। तो अवतल दर्पण के केस में जब वस्तु को वक्रता केंद्र पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब भी कहां पर बनता है? वक्रता केंद्र सी पर ही बनता है। प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक होता है, उल्टा होता है और बिल्कुल बिंब के समान आकार का ही होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। ठीक, दूसरा है जब बिंब यानी वस्तु कहां पर रखी हो? फोकस पर रखी हो, तो ये आपकी वस्तु रखी हुई है फोकस बिंदु पर, यहाँ पर क्या है? बिंब है। तो जब वस्तु को फोकस पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब कहां पर बनता है? अनंत पर प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब कैसा होगा? प्रतिबिंब आपका काल्पनिक यानी उल्टा होगा और दीर्घतम आकार का यानी बहुत बड़े आकार का होगा। प्रतिबिंब कैसा होगा? काल्पनिक होगा, उल्टा होगा और कैसा होगा? बहुत बड़े यानी दीर्घतम आकार का होगा। तीसरी स्थिति है कि जब बिंब फोकस और ध्रुव के बीच में हो, ये आपका फोकस है इधर, ये आपका फोकस है एफ और ये आपका क्या है? ध्रुव ओ है। इन दोनों के बीच में यहाँ पर वस्तु को रखा हुआ है, तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? प्रतिबिंब दर्पण के पीछे की ओर अपना प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? ए डैश बी डैश बनेगा दर्पण के पीछे वाले भाग में। प्रतिबिंब कैसा बनेगा? आभासी होगा, सीधा होगा और क्या होगा? काफी बड़ा होगा। ये सारी चीजें हमने चैप्टर की व्याख्या के दौरान बहुत अच्छे से समझी थी कि ये चित्र कैसे बनते हैं, आप कैसे इनको आसानी से याद रख सकते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको ये चीजें समझ में नहीं आती है तो आप एक बार चैप्टर की व्याख्या वाली क्लास जरूर देखें। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इकतीस दिया हुआ है, एक उत्तल लेंस के लिए बिंब की निम्न स्थितियों में प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति, आकार बताते हुए किरण आरेख चित्र बनाओ।
पहली स्थिति में जो आपकी वस्तु है या जो बिंब है वो टू एफ वन से परे रखा हुआ है। कहां पर रखा हुआ है? टू एफ वन से परे, यानी हम कह सकते हैं अनंत पर। कहां पर रखा हुआ है? अनंत पर रखा हुआ है। तो इसका प्रतिबिंब कुछ ऐसा बनेगा। प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? प्रतिबिंब आपके एफ टू यानी कि द्वितीय फोकस पर बनेगा। कैसा होगा? आपका वास्तविक होगा, उल्टा होगा और बिल्कुल बिंदु के आकार का होगा। दूसरी स्थिति, जब प्रतिबिंब टू एफ वन पर हो, कहां पर हो? जब सॉरी बिंब यानी वस्तु कहां पर हो? टू एफ वन पर, तो आपका जो प्रतिबिंब है वो कहां बनेगा? टू एफ टू पर बनेगा। कैसा बनेगा? वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु के आकार के समान बनेगा। ये दूसरी स्थिति का चित्र यहां पर दिया हुआ है। ये पहली स्थिति, दूसरी। तीसरी स्थिति है जब वस्तु एफ वन और टू एफ वन के बीच में रखी हो। ये आपका टू एफ वन है और ये एफ वन है, इन दोनों के बीच में क्या रखी हुई है? वस्तु रखी हुई है। तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? प्रतिबिंब आपके बनेगा टू एफ टू से परे। कहां पर बनेगा? टू एफ टू से परे बनेगा। कैसा बनेगा? वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और काफी बड़ा बनेगा। और चौथी स्थिति है कि जब वस्तु आपके फोकस एफ वन और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच में रखी हो, तो ये आपका एफ वन है और ये आपका प्रकाशिक केंद्र ओ है, इन दोनों के बीच में ये वस्तु रखी हुई है। तो प्रतिबिंब दर्पण की उसी दिशा में, दर्पण की उसी दिशा में कहां पर बनेगा? टू एफ वन से परे बनेगा। कहां पर बनेगा? टू एफ वन से परे। प्रतिबिंब कैसा होगा? आभासी होगा, सीधा होगा और काफी बड़ा होगा। तो ये आपके सामने स्थिति दी हुई है अलग अलग। देखो पहली स्थिति में जब वस्तु अनंत पर हो तो प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ होगी? फोकस एफ टू पर। कैसा बनेगा? वास्तविक, उल्टा और बिल्कुल बिंदु के आकार का बनेगा। जब वस्तु अनंत और टू एफ वन के बीच में हो तो प्रतिबिंब दर्पण के दूसरे भाग में एफ टू और टू एफ टू के बीच में बनेगा, वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और कैसा बनेगा? छोटा बनेगा। जब वस्तु टू एफ वन पर हो तो प्रतिबिंब टू एफ टू पर बनेगा, वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु के आकार के बिल्कुल बराबर बनेगा। चौथी स्थिति है जब वस्तु टू एफ वन और एफ वन के बीच में हो, कहां पर हो? टू एफ वन और एफ वन के बीच में हो, तो ऐसी स्थिति में प्रतिबिंब टू एफ टू और अनंत के बीच में बनेगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा और बिंब से बड़ा बनेगा। पांचवी स्थिति, जब वस्तु एफ वन पर हो तो प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा और अत्यधिक आवर्धित यानी बहुत बड़ा बनेगा। छठी स्थिति, जब प्रतिबिंब एफ वन और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच में हो तो प्रतिबिंब आपका बनेगा लेंस के उसी तरफ बिंब की ओर, आभासी और सीधा होगा और बिंब से क्या होगा? काफी बड़ा होगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या बत्तीस।
दर्पण में मुख्य अक्ष, ध्रुव और वक्रता केंद्र को समझाइए। तो देखो ध्रुव क्या होता है, तो गोलीय दर्पण में परावर्तक तल के मुख्य बिंदु P को क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। गोलीय दर्पण के अंदर जो परावर्तक तल होता है, ये आपका परावर्तक तल है, उस परावर्तक तल का जो मुख्य बिंदु होता है या जो मध्य बिंदु होता है उसी को कहते हैं दर्पण का ध्रुव, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। मुख्य अक्ष, तो दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र से होकर आने वाली रेखा को दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं। यहाँ पर चित्र के अंदर जो पीसी रेखा है वो क्या है, मुख्य अक्ष है। ये जो पीसी रेखा आपको दिख रही है ये क्या है, ये आपका मुख्य अक्ष है। क्या है, मुख्य अक्ष। आगे है वक्रता केंद्र, ये जो सी बिंदु दिख रहा है ये है वक्रता केंद्र। तो गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले के कटे हुए भाग होते हैं उस गोले के केंद्र को क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र। और यहाँ पर चित्र में जो सी है वो दर्पण का क्या है, वक्रता केंद्र है। तो ये दर्पण के कुछ भागों की परिभाषा थी। आगे बात करें प्रश्न संख्या 33 की। दिया हुआ है एक अवतल दर्पण है जिसकी फोकस दूरी 30 सेंटीमीटर है। तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ किसमें होती है, माइनस में, माइनस तीस सेंटीमीटर। और 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बिंब रखा हुआ है, यानी यू का मान कितना है, माइनस बीस सेंटीमीटर। हमें प्रतिबिंब की स्थिति पता करनी है, यानी वी का मान हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो दर्पण सूत्र आप सब जानते हैं, दर्पण सूत्र से क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U. हमें क्या निकालना है, वन अपॉन वी निकालना है। तो क्या होगा, one upon F minus one upon U हो जाए, हो जाएगा। देखो एफ का मान कितना है, माइनस तीस, माइनस यू का मान कितना है, माइनस बीस। तो एक बट्टे में माइनस तीस प्लस एक बट्टे में बीस। तो यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, बीस और तीस का एलसीएम साठ, तीस का भाग साठ में दो बार, दो का एक से गुणा तो माइनस दो, बीस का भाग साठ में तीन बार, तीन का एक से गुणा तीन, कितना आ गया एक बटा साठ। वन अपॉन वी बराबर एक बटा साठ। तो वी का मान कितना आ जाएगा, वी का मान आ जाएगा प्लस में सिक्सटी सेंटीमीटर। कितना आएगा, प्लस में साठ सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है, तो हम लिखेंगे इसका अर्थ है या इसका तात्पर्य है कि प्रतिबिंब, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे 60 सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। ठीक है, ये हमें इस v के मान से पता चल रहा है, क्योंकि v का मान किसमें आ रहा है, प्लस में आ रहा है। ठीक, ये था आपका प्रश्न संख्या 33। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौंतीस, वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में अंतर क्या है? बिल्कुल सरल है। तो वास्तविक प्रतिबिंब है उसमें वस्तु से आ रही प्रकाश किरणों के परावर्तन या अपवर्तन के बाद वास्तविक कटान से बनता है। यानी जो वास्तविक प्रतिबिंब है वो वस्तु से आ रही जो प्रकाश की किरणें हैं, उन प्रकाश की किरणों के चाहे अपवर्तन हो या चाहे परावर्तन हो, दोनों ही स्थितियों में प्रकाश की किरणें वास्तविक क्या होती है, एक दूसरे पर मिलती है, उसकी वजह से क्या बनता है, वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। जबकि आभासी प्रतिबिंब वहां पर बनता है जहां पर परावर्तित तथा अपवर्तित किरणें परस्पर कटती हुई क्या होती है, मालूम पड़ती है, वास्तव में नहीं मिलती लेकिन कटती हुई हमें प्रतीत होती है, जब उनको पीछे की तरफ क्या किया जाता है, बढ़ाया जाता है। दूसरा, वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा कैसे होते हैं, उल्टे, और उन्हें पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। आभासी प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा सीधा होते हैं और इन्हें पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। आगे बात करें, अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 35 दिया हुआ है कि निम्नलिखित स्थितियों में प्रयुक्त दर्पण का प्रकार बताओ। सौर भट्टी में कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का। कार की हेडलाइट में अवतल दर्पण का। किसी वाहन के पीछे वाले दृश्य को देखने हेतु उत्तल दर्पण का। और दांतों के डॉक्टर के द्वारा मरीज के दांत देखने में जो दर्पण काम में ले जाता है वो होता है आपका अवतल दर्पण। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या 36, पानी में डूबी हुई आधी पेंसिल का भाग तिरछा दिखाई क्यों देता है, कारण सहित स्पष्ट करो। यदि किसी पेंसिल को हम आधा पानी के अंदर डुबा दे और उसके बाद अगर हम तिरछी नजर से उसे देखेंगे तो वो हमें क्या होगी, वह मुड़ी हुई दिखाई देगी। ऐसा क्यों होता है वो बताना है। तो जब पानी में पेंसिल का एक सीधा टुकड़ा डुबोया जाता है तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण वो हमें मुड़ा हुआ प्रतीत होता है, क्योंकि जैसे ही प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में आती है वैसे ही वे लंब से क्या हो जाती है, परे मुड़ जाती है। देखो ग्लास के अंदर कौन सा माध्यम है, सघन, बाहर कौन सा माध्यम है, विरल। तो जब प्रकाश की किरण अपवर्तित होकर सघन माध्यम से कहाँ आएगी, विरल माध्यम में, तो प्रकाश की किरण की चाल क्या हो जाएगी, प्रकाश की किरण की चाल बढ़ जाएगी। और किरण की चाल बढ़ने का मतलब है वो अभिलंब से क्या होगी, दूर हटेगी। इस वजह से हमें पेंसिल का टुकड़ा कैसा दिखाई देता है, मुड़ा हुआ, यानी उसकी वास्तविक स्थिति से कुछ अलग दिखाई देता है। तो इस तरह हमने आपके अध्याय 9 के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न इस क्वेश्चन बैंक के अंदर दिए गए थे उन सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।